The Gannu kitchen में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ पिंडी छोले और बहुत ही आसान से तरीके से, और हम इसे काला करेंगे बिना चाय पत्ती के, बिना आंवला के। या आपको वीडियो देखेंगे तो पता चल जाएगा, तो वीडियो को एंड तक देखें। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। मैंने यहाँ पे ले लिए डेढ़ कप छोले, सफ़ेद वाले छोले हैं ये। इन्हें मैंने पाँच छः घंटे पहले भिगो दिया था, अब अच्छे फूल गए हैं। अब मैंने डाल दिया इसे प्रेशर कुकर में, और उबालने में हम ज़्यादा पानी नहीं भरेंगे इसमें, सिर्फ इतना भरेंगे कि ये अच्छे से डूब जाए, जितना कि मैंने लिया है। अब इसमें डाल दूंगी मैं कुछ खड़े मसाले। ये एक तेज़पत्ता डाल दूंगी, एक दालचीनी का स्टिक, दो लौंग, पाँच छः काली मिर्च और एक बड़ी इलायची इसमें डाल दूंगी। और साथ ही साथ डाल दूंगी इसमें थोड़ा सा नमक, ताकि छोलों में अच्छे से नमक चला जाए। अब इसमें हम पाँच छः सीटी लगा लेंगे ताकि छोले अच्छे से उबल जाएं। अब छोले अच्छे उबल गए हैं, इसका प्रेशर अभी नहीं निकालेंगे, अपने आप से ठंडा कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए, एक चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच जीरा, थोड़ी सी दाने काली मिर्च के, चार छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक स्टिक दालचीनी की और पाँच छः साबुत मिर्ची। अब इन सभी को मैं हल्का रोस्ट कर लूँगी। अब इन सभी को रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम को थोड़ा मीडियम ही रखेंगे। और मसालों में से अच्छी खुशबू आ रही है। अब मैं गैस को बंद कर दूंगी। अब इन्हें एक प्लेट में डाल के थोड़ा ठंडा कर लेंगे। और तवा भी गर्म है तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी भी इस पर सेक लूँगी। ये बहुत जल्दी जाती है, इसलिए इसे ध्यान से करें। ये मेरी होममेड कसूरी मेथी है। अब मसाले ठंडे हो गए हैं, ठंडा करके इन्हें पीसें। अब मैं इन्हें पीस लूँगी। भी नमक आधा चम्मच है या स्वाद के अनुसार, ध्यान रहे नमक हमने छोले जो उबाले से भी डाला था। और थोड़ी सी डाल दूंगी मैं हल्दी, सिर्फ सगुन के लिए। और डाल दूंगी साथ ही साथ एक चम्मच अमचूर पाउडर। और इसे मैं पीस लूँगी। क्वांटिटी कम है इस वजह से मैंने ये सामान भी डाल दिया। और मसाला हमारा पिस गया एकदम बढ़िया, इस तरीके से हमें पीसना है। अब छोले चेक कर लेते हैं। प्रेशर भी बिल्कुल ठंडा हो गया, छोले भी हमारे एकदम आप देख सकते हैं बढ़िया उबल गए। मैंने लिए यहाँ पे लोहे की कढ़ाई और इसमें डाल दूंगी मैं एक चम्मच ऑयल, सरसों का तेल है ये, और डालूंगी दो चम्मच घी। आप चाहो तो यहाँ पे पूरा भी छोले को घी से बना बना सकते हैं। मैं यहाँ पे आधा घी और आधा तेल ले रही हूँ। अब तेल हमारा अच्छा गर्म हो गया है। अब इसमें डाल दूंगी मैं हींग। जब भी आप छोले बनाएं तो यहाँ पे हींग आप ज़रूर डालें, हींग से ये अच्छा हाजमा कर देते हैं।
और डाल दूंगी हरी मिर्च और अदरक। अदरक को मैंने ऐसे लंबा लंबा काट लिया और एक ये तेज़पत्ता डाल दूंगी और ये हरी मिर्च और ये अदरक। यहाँ पे हम बिना प्याज लहसुन के बना रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े की सब्जी है ये। अब थोड़ा सा इसे सेक लेंगे, अदरक को भून लेंगे और छोलों में से ये निकाल लेंगे, तेज़पत्ता और ये लौंग निकाल लेंगे और अपने छोलों को इसमें डाल देंगे। पानी हमें अभी नहीं डालना और इसे कर लेंगे मिक्स और इसे सिर्फ दो तीन मिनट के लिए ऐसे भूनेंगे। अभी फ्लेम को मैंने हाई रखा है। फ्रेंड्स, जब आप लहसुन प्याज ना खाएं तो ये छोले ज़रूर बनाएं। अक्सर क्या होता है, हम सोचते हैं लहसुन प्याज नहीं खा रहे, छोले अच्छे नहीं बनेंगे, लहसुन प्याज के बिना कैसे बनेंगे अच्छे। आप इस तरीके से बनाना, सबको बहुत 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 ज़्यादा पसंद आएंगे। अब हाई फ्लेम पे इसे दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे। अब छोले अच्छे भुन गए हैं। अब जो मसाला हमने तैयार करा था ये सारा का सारा इसमें डाल देंगे हम। हमने सभी चीज़ इसमें डाल दी है, नमक वमक सब डाल दिया और इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। मिनटों में बनने वाले छोले हैं ये, बहुत ही फटाफट बन जाते हैं और टेस्टी इतने कि सब आपकी तारीफ करके नहीं थकेंगे, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अब दो मिनट मसालों को ऐसे भून लेंगे। मसाले हमने वैसे पहले रोस्ट कर लिए थे, ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन दो मिनट इसे ऐसे भून लेंगे। अब छोले अच्छे देखो मसाले से अच्छे से कोट हो गए हैं और मसाले को अब्जॉर्ब भी कर लिया। अब मैं ये वाला पानी भी डाल दूँगी जो बचा हुआ था। और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा गर्म पानी करा है, अब ये गर्म पानी भी इसमें ऐड कर देंगे। छोले आप जब भी बनाएं, जब पानी ऐड करें तो हल्का गुनगुना करके ही डालें। और आपको यहाँ पे जितनी ग्रेवी की ज़रूरत है आप उतनी बना सकते हैं। अब इसमें बॉयल आ गया, अब मैं इसे ढक दूंगी और पाँच सात मिनट पका लेंगे। अब इसे एक बार चेक कर लेते हैं। छोलों में हमें इतनी ही ग्रेवी चाहिए, लग रहा है एकदम बढ़िया। और फ्रेंड्स, आप हमेशा इसे लोहे की कढ़ाई में बनाएं जैसे कि मैंने बनाया है, और बिना चाय पत्ती के, बिना आंवला के इन्हें काला करें। और थोड़ी देर इसमें छोड़ देंगे हम, ये और अच्छे से काले हो जाएंगे और आपकी चाय पत्ती भी इस तरीके से बच जाएगी। अब गैस को कर दूंगी मैं बंद और इसमें डाल दूंगी हरा धनिया और इसे हम ढक देंगे।
अब इसे रखे भी आठ दस मिनट हो गए और आप देख सकते हैं कितने काले हो गए छोले हमारे। कर देते हैं मिक्स। यहाँ पे आपको ग्रेवी अगर कम लगे तो यहाँ पे आप थोड़ा गर्म पानी करके इसमें मिला लें और ग्रेवी जैसे आप चाहते हैं उस तरीके से बना लें। मुझे इतनी रखनी है ग्रेवी, मैं इसे निकाल लेती हूँ। है ना बढ़िया रेसिपी, और बिना प्याज लहसुन टमाटर के ये छोले तैयार हो गए हैं।
फ्रेंड्स, पिंडी छोले बनके बिल्कुल तैयार हैं और आप देख सकते हैं हमने बिना चाय पत्ती के, बिना आंवला के इसे काले बनाए हैं और कितने सुंदर बने और खाने में तो आपको मज़ा आ जाएगा, बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये। आप इसे रोटी, पराठे, पूड़ी के साथ खाएं, तब आपकी बहुत ही तारीफ़ करेंगे। आप इसे ज़रूर बनाएं। मेरी video आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Take care.